Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager, Reserve Bank of India. आज है 18 जुलाई और अभी शाम को छः साढ़े छः बजे तक फेज़ वन का रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन हमें हमारी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है। मुझे पता है कि कोई भी एग्ज़ाम जो होता है उसके रिजल्ट के लिए वेट करना मुश्किल है, लेकिन हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि Phase 2 का जो डेट है वो थर्टीएथ जुलाई वो फिक्स है और हमारे पास दिन है वो बहुत कम है। इसके बारे में ये जो टॉपिक है आज का, इसके बारे में काफ़ी स्टूडेंट ने मुझे क्वेश्चन पूछा है कि सर एक Government Scheme है, आपको पता है कि ई एस आई का जो Phase 2 है उसमें ऑब्जेक्टिव है, एमसीक्यू और डिस्क्रिप्टिव में, और कभी-कभी आपका जो फाइनेंस है उसमें भी जो फाइनेंस रिलेटेड RBI की, फाइनेंस मिनिस्ट्री की जो स्कीम है वो आ सकती है। तो इसलिए ये देखते कि ये जो टॉपिक है इसकी पढ़ाई कैसे करें और कहां से करें। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे मेन यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो होगा आपका बजट। तो ये वेबसाइट पे जाना है आपको और यहाँ पर ये जो स्पीच है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जो है मिसेस निर्मला सीतारामन, उनका जो स्पीच है वो ओपन करना है। मैं आपको आगे दिखाऊंगा कैसे वो उसका फ्रंट पेज दिखता है। आप में से कुछ लोगों ने पढ़ा होगा, कुछ लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। स्टिल मतलब इससे ना डरना नहीं है, बिल्कुल ओपन करना है। एक दिन का काम है, एक दिन में आपको ये सारा हो जाएगा और ये बहुत प्रोडक्टिव काम होगा। उसके बाद आपको ये डॉक्यूमेंट ओपन करना है एंड बजट एट ग्लांस। ये तीनों डॉक्यूमेंट कैसे दिखते हैं और उसमें कैसे किस तरीके से पढ़ाई करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। तो बजट जो है आपका सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स रहने वाला है। इससे हमें पता चलता है कि गवर्नमेंट का फोकस कौन से स्कीम पे है। अदरवाइज आपको 300, 400, 500, 1000 भी स्कीम दिख जाएगी, लेकिन उसमें से आइडेंटिफाई कैसे करेगी यार कौन सी स्कीम इंपॉर्टेंट। तो ये डॉक्यूमेंट है, यहां से आपको आइडिया आ जाएगा कि गवर्नमेंट का फोकस जो है वो किस स्कीम पे है, किस एरिया पे। तो चलो आगे के स्लाइड में देखते हैं। तो यहां पर देखिए ये जो की फीचर वाला मैंने बोला था आपको, ये key features of the budget ये है। तो ये ये डॉक्यूमेंट है, यहां पर आप ओपन करेंगे। ये जो है हमारा मैडम का स्पीच है, यहां से स्टार्ट होता है। तो यहां पर आपको स्कीम, ठीक है, ये आपको ऐसा वर्ड सर्च करना है स्कीम नाम से, या फिर आपको योजना, ठीक है, योजना, इसको जैसे हिंदी में हम योजना कहेंगे, ये वर्ड कंट्रोल एफ करके आपको सर्च करना है। इसमें आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो स्कीम है या योजना है वो सारा डॉक्यूमेंट में आपको दिख जाएगा। उसके बाद ये जो मैंने आपको बताया कि वो जो इंपॉर्टेंट वाला जो की फीचर वाला है, ये ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं कि core of the core schemes, ये क्वेश्चन भी आ सकता है एग्जाम में कि core of the core schemes कितनी है। तो ये छह स्कीम है। उसके बाद कोर स्कीम्स है, ये कोर स्कीम है, फिर बाकी की भी स्कीम्स आगे आगे आपको दिखाई देगा। तो ये डॉक्यूमेंट में आपको सारी जितनी सारी गवर्नमेंट की स्कीम है वो सारी दिखाई देगी। और यहां पर आपको क्या देखना है, आपको अमाउंट देखना है। जैसे ये देखो 70,000 करोड़, उसके बाद 60,000 करोड़, एंड उसके बाद ये हो गया एक क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया कि कहां पर सडन जंप हुआ है। तो जैसे देखो लास्ट टाइम का अगर आप देखेंगे, ये देखिए मान लीजिए ये है लास्ट टाइम का, लास्ट ईयर का बजट का कितना बजट एस्टिमेट था, अभी इसमें आपको इंक्रीमेंट दिखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन सा स्कीम है जिसमें सडन इंक्रीज हुआ है। एक तो सडन इंक्रीज और दूसरा एब्सोल्यूट नंबर। जैसे ये एब्सोल्यूट नंबर है, ये देखो ये 36,000 है, ये 39,000 के आसपास है, करोड़ में बात कर रहे हैं। तो इससे आपको पता चलेगा। ये एक बार देख लेना, देखो सिंपल काम है, लेकिन हम ऐसी चीजों से डरते हैं। इकोनॉमिक सर्वे ओपन करने से हम डरते हैं, बजट से डरते हैं, बिल्कुल नहीं करना है। मैं शॉर्टकट तरीका बता रहा हूं, उस तरीके से आपको ये सारा जो है ये देखना है। अभी दूसरा डॉक्यूमेंट है, ये है आपका इकोनॉमिक सर्वे। यहां पे आप क्लिक करेंगे ये वेबसाइट पे जाने के बाद तो ये डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। वहां पर देखो किस तरीके से दिखता है ये डॉक्यूमेंट है। अभी देखो आप अगर जस्ट गो थ्रू करेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखो आयुष्मान भारत योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, एक पूरे डॉक्यूमेंट में कंपैरिजन किया है, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन एंड अचीवमेंट। इस तरीके ये सारा जो है ना ये इंश्योरेंस रिलेटेड है। तो इस तरीके से मुझे बताओ, आपको बाकी रेडीमेड डॉक्यूमेंट ज्यादा देखने की जरूरत नहीं, सब कुछ यहां पर मिलेगा। अदरवाइज आप सर्च करेंगे, ये देखो मैंने आपको कहा योजना सर्च कीजिए, प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना। बजट में फार्मास्यूटिकल जो सेक्टर है उसके ऊपर काफी फोकस है, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, एमसीक्यू में आ सकता है, या आपका डिस्क्रिप्टिव में आप इसका यूज कर सकते हैं। जैसे अनएम्प्लॉयमेंट है, एम्प्लॉयमेंट का जो टॉप चैप्टर है वहां पर आप ये लिख सकते हैं। यहां से क्या है, लोगों को ये ओपन करने के बाद, ये केंद्र जो ओपन करने के बाद उनको जॉब मिलेगा। तो इस तरीके से आपको इकोनॉमिक सर्वे और बजट से काफी इंपॉर्टेंट यहां पर इंसाइट मिलेंगे। अभी ये जो है हमने एक फाइल बनाई है, I think near about 75 pages की वो फाइल है, ठीक है। हमारा जो कोर्स है उसमें ये पोस्ट किया हुआ है, इसमें सारी जो Government Scheme है, अभी इसको अपडेट भी किया हुआ है। तो यहां पर देखो आपको इस तरीके से ये जो है, हाँ ये Government Scheme वाला अगला साइड में ये है पीआईबी वाला, ठीक है। ये देखो ये पीआई इंपॉर्टेंट पीआईबी न्यूज, जितनी सारी पिछले 6-7 महीने की जो पीआईबी की न्यूज है, जो हमने मैंने पहले ही आपको बताया था कि क्या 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 पढ़ना है। पीआईबी का ये 52 पेजेस का फाइल है। अगर आप देखेंगे प्रधान मंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है, तो यहां पर आपको ये पीआईबी में सारा यहां पर देखने को मिलेगा। और बाकी मैंने जो अभी ये हमारे कोर्स में क्या किया है, अभी कोर्स में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीजें होती वो जल्दी मिलती नहीं, तो इसलिए अगला से सेक्शन में ये सारा पोस्ट किया हुआ है। तो आपको ये इकोनॉमिक सर्वे की समरी देखिए, बजट की समरी है, आरबीआई एनुअल रिपोर्ट है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट समरीज है। और यहां पर हमने क्या किया था, कुछ लोगों को डाउट था तो मैं क्लियर कर देता हूं। यहां पर मैंने पहले सोचा था कि हम सारी जो लास्ट एमपीसी की मीटिंग है वो सारी फाइल सारी क्लब कर देंगे, लेकिन उसमें से प्रॉब्लम क्या होगा, वो रेट तो डिफरेंट डिफरेंट दिखेंगे आपको। तो इसलिए तुषार सर ने इसको क्या किया है, लास्ट वाला मान लीजिए पहला आप पढ़ लेते कि रेपो रेट पांच है, फिर साढ़े पांच है, फिर छह है, फिर साढ़े तीन हो गया, तो इसके वजह से क्या होगा, कंफ्यूजन होगा। तो इसलिए जो लेटेस्ट वाला है और पीछे के कुछ जो एमपीएससी में जो इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए तो उसका एक कंप्रेस्ड फाइल यहां पर बनाया हुआ है। तो इस अब Government Scheme वाला ये जो है ये सेवेंटी पेजेस का मैं आपको अगले स्लाइड में यहां पर दिखा दूंगा। तो ये देखो ये है, तो किस तरीके से ये पढ़ना है, जैसे रिटेल डायरेक्ट स्कीम ऑब्जेक्टिव क्या है, फीचर स्कोप क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम किसके बारे में है, कब लॉन्च हुआ है, ये देखो कब लॉन्च हुआ है, इसके बारे में फीचर्स क्या क्या है, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, एलिजिबिलिटी क्या है, फीचर्स क्या है, इन्वेस्टमेंट बेनिफिट्स, इस तरीके से। तो Government Scheme पढ़ने का भी एक तरीका है, आपको पता होना चाहिए, उसका पहले फुल फॉर्म है, कब लॉन्च हुआ है, फीचर्स क्या है, कौन कौन एलिजिबल है, इस तरीके से आप करेंगे तो ये बहुत शॉर्ट डॉक्यूमेंट है, इससे आपका जो Government Scheme का सारा पढ़ाई यहां पर आपका हो जाएगा, ठीक है। और आपको पता है अभी भी देखो, अभी भी रिजल्ट अभी नहीं आया है तो आप एनरोल कर सकते हैं, आपको बिल्कुल डरना नहीं है। अगर नहीं सिलेक्शन होता है Phase 2 में एनरोल करने के बाद तो आपकी फीस रिफंड हो जाएगी। बहुत कम टाइम बचा है, अभी आप वेट मत कीजिए, नियर अबाउट 50% टाइम जो अवेलेबल था वो ऑलरेडी चला गया है। अभी हमारा आंसर राइटिंग का प्रोग्राम चल रहा है, आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं और जितने अभी बचे हैं वो लाइव करेंगे और जो हो गए वो आप रिकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए। इतना ही मुझे बताना था। और आपको अगर Government Scheme के बारे में कुछ क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में पूछे, मैं उसका आंसर दूंगा। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.